नमस्कार, आपके साथ मैं हूँ वैद्य रितिका गौतम। स्वागत करती हूँ आप सभी का samacharplus के इस खास कार्यक्रम में। धन की चाहत हर किसी को होती है, हर इंसान माँ लक्ष्मी की कृपा पाना चाहता है। ऐसे कई त्यौहार हैं जब लोग माँ लक्ष्मी की पूजा अर्चना करते हैं। उन्हीं में से एक त्यौहार है धनतेरस। यानी आज के सेगमेंट में हम धनतेरस को लेकर चर्चा करेंगे और जानेंगे कि कितना महत्व रखता है धनतेरस का ये त्यौहार। तो चलिए इस कार्यक्रम की शुरुआत करते हैं। धनतेरस हिंदुओं का सबसे महत्वपूर्ण त्यौहार है। धनतेरस न केवल समृद्धि और अच्छे स्वास्थ्य का जश्न मनाने का त्यौहार है, बल्कि इसे वित्तीय निवेश करने का भी एक बेहतर अवसर माना जाता है। क्या है धनतेरस शब्द का मतलब, क्यों दिवाली से पहले इसे मनाते हैं, इन सभी की जानकारी लेंगे इस खास रिपोर्ट में।
सोच कुछ भी हो, लेकिन इस भौतिकता की दुनिया में अगर धन सब कुछ नहीं भी है तो भी उसकी कीमत बहुत कुछ है। कहा जाता है कि जब देवों और दैत्यों ने मिलकर समुद्र मंथन किया तो उसमें से चौदह रत्न निकले, जिनमें से देवी लक्ष्मी भी थी। और माँ लक्ष्मी ही है जिनकी कृपा से धन संपत्ति और ऐश्वर्य की बरकत होती है। धनतेरस, जिसे हम धन्य तेरस या ध्यान तेरस भी कहते हैं, हिंदुओं का बेहद महत्वपूर्ण त्योहार माना जाता है।
हिंदुओं का सबसे महत्वपूर्ण त्योहार है। ये न केवल समृद्धि और अच्छे स्वास्थ्य का जश्न मनाने का त्योहार है, बल्कि नए उद्यम और वित्तीय निवेश करने का भी सुनहरा अवसर माना गया है। धनतेरस की महत्वता क्या है, इसका अंदाजा बाजारों को देखकर बखूबी लगाया जा सकता है। बाजार सज चुके हैं, लोगों की खरीदारी भी शुरू हो चुकी है और इस दौरान लोगों की उत्सुकता देखते ही बन रही है।
तो चलिए इस कार्यक्रम को आगे बढ़ाते हैं और उसके लिए मैं स्वागत करूंगी स्टूडियो में पंडित रामदेव पांडे जी का। पंडित जी, आपका हमारे स्टूडियो में बहुत बहुत स्वागत है।
जी।
धनतेरस का त्योहार है, आज हम आपसे जानेंगे कि क्या है धनतेरस का त्योहार, क्यों हमारे लिए इतना महत्वपूर्ण है। सबसे पहले आ, मैं ये सवाल करूंगी, इस सेगमेंट में मेरा पहला सवाल यही रहेगा कि इस धनतेरस शब्द का मतलब क्या है?
देखिए, धनतेरस शब्द का अर्थ है कि कार्तिक महीना में ही धनतेरस होता है।
जी।
तेरस का अर्थ है तेरह, थर्टीन, और धन का मतलब है धन।
जी।
तो ये जो धनतेरस हुआ, इसी दिन महाराज धन्वंतरी का जन, जन्म भी हुआ और इसलिए इसको धनतेरस कहा गया।
जी।
धन्वंतरी के जन्म के दिन, दिन, दिन को, तिथि को धनतेरस कहा गया।
जी।
त्रयोदशी तिथि को यह मनाया जाता है, इसलिए इसको धनतेरस कहा गया।
जी।
लेकिन इसके पीछे एक कहानी है। कहानी जो है वह छठे मन, द्वितीय मनवंतर की कहानी लगभग है कि समुद्र मंथन जब हुआ, समुद्र मंथन की कथा सब जगह पे है।
जी। हम्म।
समुद्र मंथन जब हुआ तो समुद्र मंथन जब हुआ तो समुद्र मंथन में एक तरफ जो थे वह देवतागण थे और दूसरे तरफ जो थे वो राक्षसगण थे, और वो दोनों मिल कर के एक मंदरा मंदराचल पर्वत है जो अभी वो भागलपुर के आसपास है, झारखंड में ही है, बिहार में, Jharkhand Bihar में ही है।
हम्म हम्म। हम्म। जी।
तो उसी को मथनी बनाया गया और बासुकी नाग को रस्सी बनाया गया और ऐसे एक दोनों साइड से उसको मथ रहे थे।
हम्म। हम्म।
तो जब मथ रहे थे तो मथने, समुद्र को मंथन कर रहे थे। समुद्र को मंथन करने से चौदह तरह के रत्न निकले।
हम्म।
तो प्रत्येक दिन एक रत्न निकला। जब प्रत्येक दिन रत्न यह जो प्रारंभ हुआ था वह मंथन प्रारंभ हुआ था आश्विन मास के पूर्णिमा तिथि को, जिस दिन हम लोग शरद पूर्णिमा मनाते हैं।
जी। जी। हम्म।
और शरद पूर्णिमा से लेकर के धनतेरस के दिन तक चौदह दिन चौदह रत्न निकले तो चौदहवां दिन महालक्ष्मी निकली, जिस दिन दीपावली हम मनाते हैं।
जी।
तो ते, तेरहवें दिन धन्वंतरी जी का जन्म हुआ। और जब धन्वंतरी का जन्म हुआ तो धन्वंतरी जो है अपने साथ एक बड़ा कुंभ, एक बड़ा कलश लेकर के, एक बड़ा घड़ा लेकर के आए, जिसमें अमृत था और जिसमें बहुत सारी औषधियाँ थी। जो औषधियाँ हमको ये बताती हैं कि हम जीवन को कैसे सुरक्षित रखें। तो इसलिए इस जो तिथि को का महत्व जो है वो धनतेरस के रूप में हुआ और धनतेरस कहा जाने लगा। जी।
जी। पंडित जी, हमने देखा है कि हिंदुओं में तो ये त्यौहार काफ़ी मायने रखता है। अगर धनतेरस की बात करें तो जब हम खरीदारी की बात करते हैं तो हमने देखा है बाज़ार तो पूरा सजा धजा रहता है, लेकिन आज के दिन मैंने सुना है कि बर्तन खरीदने का या फिर सोना चांदू, सोना चांदी ये जो वस्तु अगर कोई हो या फिर गहने हो तो ये खरीदने की काफ़ी मान्यता है।
देखिए, आज जब बाजारवाद का सिद्धांत लागू हुआ ना, तो अभी एक ट्रेड फेयर आया।
जी। हम्म।
सारे देश विश्व जो है वो ट्रेड फेयर करते हैं, अंतर्राष्ट्रीय ट्रेड फेयर है, फलाना ट्रेड फेयर है।
हम्म।
लेकिन आज जो लोग ट्रेड फेयर ला रहे हैं, जो इकोनॉमिस्ट आज जो ला रहे हैं, हमारे जो सनातन इकोनॉमिस्ट थे, उन्होंने तीन सौ पैंसठ दिन को एक ट्रेड फेयर में लाया।
हम्म। हम्म, हम्म। जी।
और उस ट्रेड फेयर में है कि हमको खरीदारी करनी है। खरीदारी करने के पीछे लक्ष्य होता है कि उसके पीछे बहुत सारे लोगों का जो है वह पैसा बढ़ता है और हमारा जीडीपी बनता है। अगर आप देखें तो हमारे यहाँ जितने त्यौहार हैं, जितने भी त्यौहार हैं, तो जिस सभी त्योहारों को मिला दिया जाए तो हमारा जीडीपी सभी त्योहारों को और विवाह को लेकर के, मैरिज जो हमारा हिंदू मैरिज है, तो हिंदू विवाह मैरिज और सभी जीडीपी को लिया जाए तो हमारा जीडीपी थर्टी परसेंट के आसपास हमारा जीडीपी का योगदान केवल त्योहारों का होता है।
जी। जी।
तो अब आप इसे समझ सकते हैं कि जब जीडीपी का योगदान थर्टी परसेंट के आस, सत्रह परसेंट तो केवल मैरिज का जीडीपी है भारत में, तो वो लगभग थर्टी परसेंट के आसपास होता है।
हम्म, हम्म, हम्म।
तो उसका क्या व्यवस्था होती है उसको देखिए।
हम्म।
तो इस तरह से जो है कि हम अगर खरीदारी करते हैं, खरीदारी करते हैं तो हम सोना इसलिए खरीदते हैं, हम चांदी इसलिए खरीदते हैं कि आप सोना चांदी आप जब भी खरीदते हैं, सोना चांदी तांबा, तांबा पीतल कांसा, ये चार पांच चीज़ें जो अमूल बहुमूल्य धातुएं हैं, रत्न वगैरह, तो आप जब भी आप खरीदेंगे और उसको अगर आप दस साल बाद भी बेचना चाहेंगे तो एक प्रॉपर्टी है आपका, उसको आप उस रेट पे ज़्यादा दाम मिलेगा आपको।
हम्म। हम्म। जी। हम्म। बिल्कुल, बिल्कुल।
जी।
इसीलिए मैंने कई बार ये भी देखा है कि अ, लोग जो हैं वो सिर्फ एक सोने का सिक्का या फिर चांदी का सिक्का भी खरीदते हैं और कहते हैं कि ये काफ़ी शुभ है हमारे लिए। तो ये चीज़ आपने काफ़ी सही ढंग से बताया पंडित जी। और अगर धनतेरस की पूजा को लेकर हम बात करें तो मुख्य रूप से किन-किन देवी देवताओं की पूजा धनतेरस के दिन की जाती है?
देखिए, धनतेरस के जो देवता माने जाते हैं वो धन्वंतरी माने जाते हैं।
जी।
धन्वंतरी जो है वह भगवान विष्णु के ही अंशीय स्वरूप हैं।
जी।
और लक्ष्मी के पहले धन्वंतरी का अभ्युदय जो था वह महासागर से हुआ था, समुद्र मंथन में, समुद्र। इसलिए प्रथम पूजन जो है वो धन्वंतरी जी का होता है।
हम्म।
धन्वंतरी का जो लॉजिक है, मैथोलॉजी, हिंदू मैथोलॉजी है। हिंदू मैथोलॉजी में आप बा, बाहर यह कहते हैं कि health is wealth, Hindu mythology यही कहता है कि सबसे पहले हम स्वस्थ रहें।
hmm. हम्म।
धन्वंतरी जो है आयुर्वेद के देवता है, तो आयुर्वेद के जब देवता हैं तो आयुर्वेद जो है हमको आज जब आज दवा आई है, जो मेडिसिन आया वह आया 400 साल से, आ, जितनी भी मेडिसिन आई इसके पहले जो था पूरे भारत में हज़ारों साल सालों से आयुर्वेद से चिकित्सा चलती थी, आज भी आयुर्वेद चिकित्सा है।
बिल्कुल। हम्म। हम्म।
तो सबसे पहले हम उस आयुर्वेद के जो देवता हैं धन्वंतरी की पूजा धनतेरस के दिन करते हैं। इसके साथ ही आजकल तो बाजारवाद हो गया, दीपावली के दिन पंडित जी नहीं मिलते हैं, मुहूर्त नहीं मिल पाता है, तो उस परिस्थिति में जो है वो आप धनतेरस के दिन में महालक्ष्मी की भी पूजा करते हैं, कुबेर जी की भी पूजा करते हैं, धन्वंतरी जी का तो पूजा करते ही हैं।
हम्म।
इसके अलावा जो है दीपावली के सेगमेंट में जिनका पूजा होता है वो लक्ष्मी जी हैं, कुबेर जी हैं, सरस्वती जी हैं, काली जी हैं और चित्रगुप्त महाराज हैं, इनकी पूजा जो है और गणेश जी जो है इनकी पूजा होती है।
हम्म। बिल्कुल।
तो इस तरह से आप धनतेरस के दिन में भी महालक्ष्मी पूजा और धन्वंतरी पूजा एक साथ कर सकते हैं।
हम्म, बिल्कुल।
जी
मुझे लगता है पंडित जी यही खूबसूरती है हमारे सनातन धर्म की कि हर पर्व त्योहार को इस तरीके से बांटा गया है कि हमें ये मौका मिलता है, हमें ये अवसर मिलता है कि हम हर देवी देवताओं की पूजा कर सकें। अच्छा पंडित जी, अब हम बात करेंगे राशियों के बारे में। हम ये जानते हैं कि हर राशि के हिसाब से अगर किसी भी वस्तु या आभूषण को खरीदा जाए तो ये भी धनतेरस वाले दिन काफ़ी शुभ माना गया है। तब हम राशि पर आते हैं। अगर हम राशियों की बात करें तो हम मेष से शुरू करते हैं। जो हमारे मेष के जातक हैं उन्हें धनतेरस वाले दिन क्या कौन सी वस्तु खरीदनी चाहिए?
देखिए, मेष राशि के जातकों के लिए जो है खरीदारी करने की जो बात होती है, मेष का स्वामी मंगल होते हैं। तो जब मंगल स्वामी होते हैं उस इस तरह के जातक जो हैं वह भूमि का खरीदारी कर सकते हैं।
जी।
भूमि के बारे में लेन देन करने की जो बातें हैं, अगर मान लीजिए रजिस्ट्री ऑफिस आपकी बंद है तो अलग बात है, तो आप ज़मीन की रजिस्ट्री करा सकते हैं, ज़मीन के लिए टोकन, नया टोकन दे सकते हैं।
हम्म। हम्म।
और इसके अलावा अगर ख़रीदना है तो धन है तो आप सोना खरीद सकते हैं, जिसके पास नहीं है वह पीतल की भी खरीदारी कर सकता है। और जो पीली वस्तु होती है, पीली वस्तु जो है सोना का, पीतल का, भूमि का, इसकी खरीदारी वह जो है वह कर सकते हैं।
हम्म।
लेकिन एक चीज़ है मैं बोल दूं कि धनतेरस के दिन झाड़ू सभी राशियों को खरीदनी चाहिए।
जी।
झाड़ू जो है वह लक्ष्मी की बड़ी बहन है, ज्येष्ठा है, इसलिए झाड़ू का खरीदारी हमारे Jharkhand Bihar में अनिवार्य रूप से होता है।
हम्म।
इसके अलावा जो आपके यहाँ पूजन का सामग्री खरीदना है, आप अपने पूजा स्थल में कोई नया सामग्री, दीपक ले लें, थाली ले लें, आरती करने की थाली ले लें, कमंडल ले लें, जो पूजा फुलझड़ी होता है, ये सब की भी खरीदारी जो है वो मेष राशि वाले कर सकते हैं।
हम्म। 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 हम्म।
जी
जी, तो झाड़ू वो सभी राशियों पर लागू होती है, आप किन्हीं भी राशि के हो, लेकिन झाड़ू आपको खरीदना ज़रूरी है। लेकिन अगर आप मेष राशि के हैं तो ज़मीन की रजिस्ट्री आप इस धनतेरस ज़रूर करवाएं, वो आपके लिए काफ़ी शुभ रहेगा।
आगे बढ़ते हैं पंडित जी और अब बात करेंगे वृष राशि के बारे में। वृष राशि के जातकों को धनतेरस वाले दिन किन चीज़ की खरीदारी करनी चाहिए?
वृष, वृषभ राशि का स्वामी जो है वो महाराज शुक्र होते हैं। शुक्र जो है वह सफ़ेद का कारक होते हैं।
जी।
तो वृषभ राशि के लोग जो हैं वो सफ़ेद चीज़ों की खरीदारी करें, चांदी की खरीदारी कर सकते हैं, स्टील की खरीदारी कर सकते हैं। इसके अलावा अगर ये चाहें तो और चीज़ों की खरीदारी कर सकते हैं, लेकिन जो अनिवार्य रूप से जो खरीदारी जो है, खरीदारी की जो बात होती है उसमें चांदी संबंधित खरीदारी करते हैं, स्टील की खरीदारी कर सकते हैं, दूध मावा की बनी हुई वस्तुएँ जो है इसकी खरीदारी कर सकते हैं और खाद्यान्न में चावल वगैरह जो है, आटा वगैरह है, जो सफ़ेद चीज़ें हैं उसकी खरीदारी कर सकते हैं।
जी। हम्म। हम्म।
तो जो इस इन तरह की चीज़ों चीज़ें हैं उसकी खरीदारी कर सकते हैं।
हम्म।
शेयर सट्टा बाज़ार में जो जुड़े हुए हैं लोग, जो शेयर खरीदते हैं, क्योंकि बहुत सारे हमारे क्लाइंट हैं, कभी बातें करते हैं, तो ऐसे लोग जो हैं, जो वृषभ राशि के लोग हैं जो शेयर सट्टा खरीद खरीदते हैं, उनको वो चाहिए कि जो सफ़ेद चीज़ की प्रोडक्ट, स्टील जो स्टील स्टील की जो कंपनियां हैं उनके शेयर वो खरीद सकते हैं और इस तरह से वो वृषभ राशि वाले इस तरह से खरीदारी कर सकते हैं।
हम्म। हम्म।
जी।
जी, तो अगर आप गौर कर रहे होंगे तो आप देख रहे होंगे कि यहाँ पर सिर्फ धातु या फिर आभूषण की बात पंडित जी नहीं बता रहे हैं, ये खाने पीने के सामान के बारे में भी बात कर रहे हैं कि तो आप ज़रा गौर से सुनिएगा। हम आगे बढ़ते हैं और अब हम मिथुन जातक के बारे, मिथुन राशि के बारे में जानेंगे। मिथुन राशि के लिए आप क्या कहना चाहेंगे?
देखिए, मिथुन राशि के स्वामी बुध होते हैं। हाँ, बुध जो है वो ग्रेन ग्रे, ग्रेनरी वगैरह के अधिष्ठाता हैं और हरा चीज़ इनमें ज़्यादा होता है।
जी।
तो जो अनाज वगैरह हैं इसकी खरीदारी वह कर सकते हैं। बुध जो है वह विवेक और बुद्धि का सबसे कारक ग्रह होता है।
हम्म।
तो जो हमारे विद्यार्थी हैं वो किताब कलम खरीद सकते हैं, जो कंपटीशन की किताबें हो सकती हैं उनको वो खरीद सकते हैं।
हम्म।
बुद्धि से बढ़ने वाली जो भी चीज़ है वो उनकी आज बहुत सारे गैजेट्स आ गए हैं, कंप्यूटर वगैरह आ गए हैं, लैपटॉप वगैरह आ गए हैं और टैबलेट वगैरह आ गए हैं।
हम्म। हम्म।
तो इसकी खरीदारी जो है वो उस तरह मिथुन राशि के जातक जो कर सकते हैं। इसके अलावा कृषि से जुड़ा हुआ जो सेक्टर है, कृषि से जुड़ जुड़ा हुआ सेक्टर है और लॉ से जुड़ जुड़ा हुआ सेक्टर, कंपनियां हैं, इनके शेयर वगैरह शेयर वगैरह भी इनकी खरीदारी कर सकते हैं।
हम्म।
जी।
हम्म। तो मुख्य रूप से अगर बात करें तो मिथुन राशि वालों को पढ़ाई लिखाई से जुड़ी हुई चीज़, जैसे कोई गैजेट हो गया, नहीं तो फिर कृषि से जुड़ी हुई चीज़ भी आज के दिन वो खरीद सकते हैं। आगे बढ़ते हैं और अब हम कर्क राशि के बारे में बात करेंगे। कर्क राशि के लिए आज क्या ज़रूरी है खरीदना पंडित जी?
कर्क राशि के स्वामी चंद्रमा होते हैं। चंद्रमा जो है वह औषधि का कारक होता है। चंद्रमा अमृतत्व का भी कारक होता है।
हम्म।
तो कर्क राशि के जातक जो हैं वो औषधि की खरीद जिनके यहाँ होती है वो कुछ ऐसा चीज़ है, चूँकि अभी हम जब दीपावली आता है तो दीपावली आता है शिशिर ठंड शुरू होने के पहले, तो ऐसे लोग जो हैं वह च्यवनप्राश वगैरह भी खरीदारी करते हैं, अश्वगंधा की भी खरीदारी करते हैं, जो औषधीय चीज़ें हैं, च्यवनप्राश की खरीदारी करते हैं, अश्वगंधा की खरीदारी करते हैं।
हम्म। जी।
तो कर्क राशि वाले लोग हैं और यह जो है पूरे
हम्म।
पूरे परिवार को फ़ायदेमंद पहुंचाता है जाड़े के दिनों में।
जी।
इसके अलावा वह चांदी की खरीदारी कर सकते हैं, मोती की खरीदारी कर सकते हैं, सफ़ेद कपड़ों की खरीदारी कर सकते हैं। जो सफ़ेद चीज़ें हैं इनकी खरीदारी वह कर सकते हैं।
हम्म।
औषधीय चीज़ों की भी खरीदारी कर्क राशि के जातक जो है वह कर सकते हैं।
हम्म।
जी
वैसे भी आपने इस सेगमेंट के शुरुआत में ही बताया था कि जो धन्वंतरी देव हैं वो औषधि या फिर आयुर्वेद के देवता भी कहलाते हैं। तो अगर धनतेरस वाले दिन अगर हम आयुर्वेद या औषधि से जुड़ी हुई कोई चीज़ खरीदते हैं तो वो तो वैसे भी मुझे लगता है कि शुभकारी होगा ही।
जी जी।
जी, आगे बढ़ते हैं और अब हम बात करेंगे सिंह राशि। सिंह राशि के बारे में आप क्या कहना चाहेंगे?
सिंह राशि के स्वामी जो होते हैं वह सूर्य होते हैं। सूर्य जो है वह राजनीति के कारक होते हैं और सूर्य जो है वह पराक्रम के कारक होते हैं।
जी।
तो सूर्य के जो सिंह राशि से हमारे लोग हैं उनको चाहिए कि अगर वो संभव है तो सोना खरीद सकते हैं, नहीं संभव है तो पीतल खरीद सकते हैं।
हम्म।
हिरण्यमयी चीज़ें जो होती है उसकी उसकी खरीदारी वह कर सकते हैं।
हम्म।
इसके अलावा जो विद्यार्थी हमारे हैं वो यूपीएससी, जेपीएससी और ऐसे तरह की जो परीक्षाओं की तैयारी करते हैं वो उस तरह के किताबें, गजट्स वगैरह की तैयारी खरीदारी कर सकते हैं।
जी।
सिंह राशि के जातक जो हैं वह राजनीतिक से जुड़े हुए चीज़ों की खरीदारी कर सकते हैं, जो चाहते हैं कि हम राजनीतिक सेक्टर में बेनिफिट उठाएँ या सरकार के सेक्टर से बेनिफिट उठाएँ।
हम्म। हम्म। हम्म।
ऐसे जो है कंपटीशन वगैरह की किताबें जो है सिंह राशि के जातक खरीद सकते हैं।
जी। मतलब अगर कोई सिविल सर्वेंट एस्पिरेंट हो या फिर अगर सरकारी नौकरी की तैयारी कर रहा हो तो वो जो भी जो भी एस्पिरेंट्स हैं, आप अपने लिए कॉपी किताब खरीदें, वो आपके लिए काफ़ी शुभ रहेगा। आगे बढ़ते हैं, सिंह राशि के बाद अब हम बात करेंगे कन्या राशि की। कन्या
कन्या राशि के स्वामी जो होते हैं वह बुध होते हैं और बुध के बारे में मैंने पहले ही कहा था कि बुध इसके स्वामी, तो कन्या राशि के जो लोग हैं वह चांदी की खरीदारी कर सकते हैं, सफ़ेद निकेल की भी खरीदारी कर सकते हैं। आजकल सोना भी सफ़ेद आता है तो सफ़ेद सोना की भी खरीदारी कर सकते हैं, धातु वगैरह की खरीदारी वह कर सकते हैं।
जी, कई धातु आ गए हैं। जी।
इसके अलावा जो है वह दवा, औषधीय पुस्तक वगैरह जो नॉलेज बढ़ाने वाली चीज़ें हैं इनकी खरीदारी कर करके और धनतेरस को अच्छा कर सकते हैं।
जी। अच्छा पंडित जी, यहाँ पर हम थोड़े देर के लिए रुकेंगे, एक छोटे से ब्रेक के लिए रुकेंगे, बाकी राशियों के बारे में भी बात करेंगे, पर फिलहाल यहाँ पर रुकेंगे एक छोटे से ब्रेक के लिए। स्वागत है आप सभी का ब्रेक के बाद। ब्रेक से पहले हमने कई राशियों के बारे में जाना कि धनतेरस के दिन किन आभूषणों की खरीदारी करें या फिर किन वस्तुओं की खरीदारी करें। इस चर्चा को आगे बढ़ाते हैं। अब हम बात करेंगे तुला राशि की। पंडित जी, तुला राशि के लिए धनतेरस कितना महत्वपूर्ण है और वो क्या खरीदे धनतेरस वाले दिन?
देखिए, तुला राशि के स्वामी शुक्र होते हैं और जब शुक्र होते हैं तो तुला राशि के जातक जो हैं वह चांदी की खरीदारी कर सकते हैं, स्टील की खरीदारी खरीदारी कर सकते हैं, कांसा बर्तन वगैरह की खरीदारी कर सकते हैं। चूँकि इस धनतेरस में कुछ ऐसी चीज़ें जो है वो अपने पूजा के लिए ज़रूर खरीदनी चाहिए, जैसे झाड़ू के अलावा मैंने पहले ही कहा था।
हम्म।
और जो है वह औषधीय घर के जो यंत्र हैं, गैजेट्स हैं, जैसे कंप्यूटर वगैरह हैं, नया मोबाइल आपको ख़रीदना है, नया आपको टीवी वगैरह खरीदना है, या नए गैजेट्स जो हैं, वाहन वगैरह जो हैं, वाहन वगैरह की खरीदारी, नए गैजेट्स की खरीदारी, इलेक्ट्रॉनिक चीज़ों की खरीदारी जो है वह कर सकते हैं।
हम्म। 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 हम्म।
जी।
जी, तुला राशि की बात हो गई। तुला राशि के बाद अब हम बात करेंगे वृश्चिक राशि की। वृश्चिक राशि को आज के दिन क्या खरीदना चाहिए?
वृश्चिक राशि के स्वामी मंगल होते हैं, तो जब मंगल प्रभावित लोग हैं, ऐसे लोग जो हैं वो सोना की खरीदारी करें, पीतल की खरीदारी करें, कांसा तांबा की भी खरीदारी कर, कांसा और तांबा की भी खरीदारी कर सकते हैं।
हम्म।
इसके अलावा जो है वह गेहूँ वगैरह जो है, चूँकि अभी लोग का छठ वगैरह आ गया तो छठ की भी तैयारी करते हैं और लोग खरीद के रखते हैं समय के लिए, तो गेहूँ अन्न वगैरह का जो है वह अन्न वगैरह की खरीदारी कर सकते हैं।
जी। जी।
बच्चों के लिए जो है वह पढ़ाई की जो चीज़ें हैं उनके लिए बैग वगैरह, स्कूल बैग वगैरह या जो चीज़ें हैं, कलम कागज़ वगैरह, कॉपियाँ, ये भी खरीद सकते हैं।
हम्म।
जी।
जी, तो वृश्चिक राशि वाले कॉपी किताब और फिर अगर गेहूँ, चावल, धान की बात करें तो ये आप धनतेरस में खरीद सकते हैं। आगे बढ़ते हैं, बात करेंगे धनु राशि की।
धनु राशि के स्वामी बृहस्पति होते हैं और बृहस्पति जो है वह पीला ग्रह के का, पीला रंग के कारक हैं।
जी।
तो इसमें जो है वह सोना की खरीदारी अगर है तो आप सोना की खरीदारी कर सकते हैं, और नहीं जिसके पास है वो पीतल का कोई एक दीपक भी खरीद सकता है, अगरबत्ती जला रखने वाला अगरबत्ती स्टैंड भी व्यक्ति खरीद सकता है। इस तरह से इस तरह की खरीदारी खरीदारी करें, लेकिन खरीदारी जब भी करें तो आ, हमारे जो दर्शक हैं वो समझदारी के रूप में खरीद, समझदारी से खरीदारी करें, क्योंकि अभी <laughs> बाज़ार में जो है वो अच्छी चीज़ें भी नहीं आती है और रेट भी ज़्यादा होता है।
जी। हम्म।
तो इनको ये भी ख्याल रखना है कि हम जब बाज़ार में जा रहे हैं तो हम अच्छी चीज़ें खरीद पा रहे हैं या नहीं खरीद पा रहे हैं।
हम्म। जी।
तो ये जो है वह पीतल की खरीदारी करें, सोना की खरीदारी करें, सोना की खरीदारी करें। इसके अलावा वह पुस्तक वगैरह की भी खरीदारी करें, अध्यात्म की जो पुस्तकें हैं, जो धर्म अध्यात्म से जुड़ी हुई पुस्तकें हैं, उसकी खरीदारी करें। और इसके अलावा जो है वह औषधीय चीज़ जो खाने पीने की चीज़ें होती हैं, ड्राई फ्रूट वगैरह, ये सब की भी खरीदारी वो आज के दिन कर करके और अब लंबे दिनों तक उसका उपयोग कर सकते हैं। जी।
बिल्कुल, बिल्कुल। आगे बात करेंगे मकर राशि वालों की।
मकर राशि के स्वामी शनि होते हैं, तो जिन लोगों को जो है वह नीलम रत्न खरीदना हो तो अगर रत्न खरीदना हो तो नीलम खरीद सकते हैं, नीली खरीद सकते हैं।
जी।
इसके अलावा जो है वह लोहा से बनी हुई जो सामान है, मोटर वाहन वगैरह, इसकी खरीदारी भी वह कर सकते हैं।
हम्म, हम्म, हम्म।
जंत्रादि यंत्र वगैरह की भी खरीदारी कर सकते हैं और ब्लू ग्रीन रंग के कपड़े खरीद सकते हैं।
जी। हम्म।
और कृषि यंत्र जैसे जो होता है, किसान के लिए कृषि यंत्र है, जो मोटर वाहन करते हैं उनके लिए मोटर वाहन का यंत्र है, तो किसी भी तरह का यंत्र जो है, मशीनरीज जो है, उनको इक्विपमेंट जो है वो खरीदारी कर सकते हैं।
जी, मतलब मुख्य रूप से अगर बात करें तो लोहे धातु की खरीदारी करना ज़्यादा सही रहेगा अगर मकर राशि वालों की बात करें तो।
जी। जी।
आगे बढ़ते हैं, कुंभ राशि के लिए आप क्या कहना चाहेंगे?
कुंभ राशि के जातक जो है वो उसके भी स्वामी शनि होते हैं, तो उनके लिए जो है आप समझे कि मकर और कुंभ के स्वामी एक ही हैं, इसलिए ये भी लोग जो है वह सब लोहा यंत्र आदि के सामान को खरीद सकते हैं, चांदी खरीद सकते हैं, नीलम खरीद सकते हैं और जितने तरह के यंत्र आदि हैं, घर के टेबल, कुर्सी, गजट वगैरह घर को सजाने वाली चीज़ें भी ये अपने खरीद करके अपने घर को अच्छी तरह से सजा सकते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
और पित स्टील या इसका या स्टील या चांदी का कोई सामान यह खरीद सकते हैं।
हम्म।
जी।
जी, और अब आखिर में बात आती है मीन राशि वालों की। मीन राशि वालों के लिए ये धनतेरस कितना खास है और उन्हें क्या खरीदना चाहिए?
मीन राशि के स्वामी चूँकि बृहस्पति होते हैं, इसलिए पीली रंग की जो भी वस्तुएँ हैं उनकी वो खरीदारी कर सकते हैं, चाहे वह सोना की खरीदारी करें, पीतल की खरीदारी करें, कांसा की खरीदारी करें।
हम्म।
इसके अलावा जो है वह जो भी पुस्तक वगैरह हैं इसकी खरीदारी कर सकते हैं, किसी भी तरह की औषधि की खरीदारी कर सकते हैं। और बृहस्पति जो है विद्या का कारक है, जो अध्यात्म क्षेत्र से जुड़े हुए हैं, वो आध्यात्मिक पुस्तकों की भी खरीदारी कर सकते हैं। ये जो नॉलेजेबल पुस्तक हैं, चाहे देसी पुस्तक हो चाहे विदेशी पुस्तक हो, धर्म अध्यात्म में रुचि बढ़ाने वाली चीज़ों को की खरीदारी वह कर सकते हैं। जी।
जी, तो पंडित जी ये तो हमने बात की बारह राशियों की तो बात हो गई। आपने बहुत बढ़िया तरीके से बताया, हर राशि के हिसाब से आपने बताया कि किस धातु की किस वस्तु की खरीदारी करनी चाहिए। अब वापस से थोड़ा सा हम जान लेते हैं धनतेरस को लेकर। आपने ये तो बता दिया था कि किन देवी देवताओं की पूजा की जाती है। मैं चाहूँगी हल्का सा आप इस ओर भी अपना रुख करिए कि किस विधि विधान से हमारे दर्शकों को ये कुबेर, माता लक्ष्मी और धन्वंतरी देव की पूजा करनी चाहिए।
देखिए, दीपावली जो है वो पांच रात्रि की होती है, पंचरात्र कहते हैं इसे, और धनतेरस से ही दीपावली हमारे यहाँ प्रारंभ हो जाता है।
जी। हम्म।
तो ये पाँच दिनों तक जो है वह कंटिन्यू घर में धनतेरस से लेकर के दीपावली के दूसरे दिन तक, जिस दिन हम लोग चित्रगुप्त पूजा करते हैं उस दिन तक।
हम्म।
इस बार तो चित्रगुप्त पूजा के दिन जो है वह शाम में ग्रहण हो जा रहा है, तो खैर दीपक जलाने में कोई बात नहीं। ये पाँच दिनों तक अपने घर के दरवाजे पर जो है वह दीपक जलाना चाहिए। चूँकि कोई पूजा करे या नहीं करे, मैं अध्यात्म पूजा की बात कम करता हूँ और सामाजिक रूप से जो अच्छी चीज़ें हैं, तो अपने घर के दरवाजे पर जो है वह धनतेरस के दिन में दीपक जलाएं।
जी। हम्म।
धनतेरस के दूसरे दिन जो है वह जो है वह जम का दिया जलता है, उस जम का दिया अपने घर से बाहर निकालें, दक्षिण दिशा में जलाएं।
हम्म।
और तीसरे दिन जो है इस बार दीपावली हो जा रही है, तो दीपावली के दिन में जो है वह अपने घर में, मंदिर में, गांव के मंदिर में, गांव के जो मंडप हैं आपके अगल बगल में जो है वहाँ दीपक जलाएं। और कोशिश करें कि आप जो है वह घी का दीपक जलाएँ या करंज तेल का दीपक जलाएँ।
हम्म।
करंज तेल का दीपक हमारे यहाँ जलाने का प्रावधान बहुत पुराना है, क्योंकि अभी कीड़े मकोड़े जो हैं वह मर जाते हैं और लाइटिंग से <laughs> कोई कीड़े मकोड़े मरते नहीं बिजली के लाइटिंग से।
जी, शुद्ध घी। जी। हम्म।
तो जो पारंपरिक हमारे पारंपरिक जो व्यवस्थाएँ हमारी हैं उसके अनुसार जो है पूजा करें और हम अपने खुशी को गरीबों के बीच भी बांटें, जिनके यहाँ नहीं दीपक है उनको दीपक भी दें, कैंडल भी दें, जो तेल होता है करंज तेल वह भी दें।
जी, जी। हम्म। हम्म।
हम जब करंज तेल खरीदते हैं तो ग्रामीण क्षेत्रों से करंज तेल आता है, वहाँ से भी जो है हमारा जीडीपी बढ़ता है गरीब लोगों का। तो ये ख्याल रखें कि हम इन पाँचों दिन में भगवान का पूजा करें, मिठाइयाँ बांटें, खुद भी आनंद से रहें और अपने आसपास के लोगों को भी आनंद रखें। जी।
जी, सभी तरीके से आपने बताया, जिस तरीके से अभी आपने जवाब दिया, ये मैं कहना चाहूँगी, आपने जैसा बताया कि हम मैंने भी ऐसा गौर किया कि हम धीरे-धीरे काफ़ी फॉरवर्ड हो रहे हैं। दिया जलाना अब थोड़ा पीछे होते जा रहा है, हम अपने घर को ये जो चाइनीज़ लाइट्स हो गए हैं, उससे हम सजाते हैं। अब आखिर में मैं अ, ये कहना चाहूँगी पंडित जी, धनतेरस को लेकर आप क्या संदेश देना चाहेंगे? क्या अपनी तरफ से कोई मैसेज देना चाहेंगे हमारे दर्शकों को?
देखिए, धनतेरस सबसे बड़ी बात है कि हम खरीदारी तो ज़रूर करें, मैंने पहले ही कहा था कि, और दूसरी चीज़ है कि हम घर को साफ़ सुथरा रखें। तीसरी चीज़ है कि हम अपनी सुरक्षा के साथ आसपास की भी सुरक्षा को रखें। अभी सबसे ज़्यादा दिक्कत होता है बम वगैरह जो हमारे यहाँ उड़ता है और बच्चे कभी जल जाया करते हैं, चूँकि मैं बार करीब से देखता हूँ, तो ऐसा कुछ ना हो कि जिससे हमारे आसपास के लोगों को कोई परेशानियाँ हो, हमारे समाज की कोई परेशानी हो, और हम अपनी खुशी में समाज के निचले स्तर के लोगों को भी शामिल करें।
हुँ। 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 हुँ।
जो यही है, यही सबसे बड़ा धर्म है और यही धनतेरस है। जी।
बिल्कुल, बहुत सही कहा आपने। तो तो ये थे हमारे साथ पंडित रामदेव पांडे जी, जिन्होंने कितने ही अच्छे तरीके से सारी बातें बताई धनतेरस से जुड़ी हुई। उन्होंने थोड़ा-सा जीडीपी के बारे में भी बताया, सामाजिक मैसेज भी दिया। तो बहुत-बहुत शुक्रिया पंडित जी आपका।
जी।
तो आप सभी को samacharplus की पूरी टीम की ओर से धनतेरस की बहुत-बहुत शुभकामनाएं। आगे आपकी दिवाली भी काफ़ी बढ़िया हो। मुझे दीजिए इजाज़त, आज के सेगमेंट में बस इतना ही। धन्यवाद।